नमस्कार भक्तों, आपका स्वागत है हमारे गुरुजी के YouTube चैनल में। भक्तों, अगर आप अपने किसी शत्रु को मौत की नींद सुलाना चाहते हैं तो आज का हमारा यह टोटका आपका काम 100% करेगा। जी हाँ भक्तों, आज के हमारे इस टोटके से आप बहुत ही आसानी से अपने बड़े से बड़े शत्रु को जड़ से ख़त्म कर सकते हैं। भक्तों, टोटका जानने से पहले आप हमारे इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगे तो इसे अपने दोस्तों, रिश्तेदारों में शेयर ज़रूर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का भला हो सके। तो चलिए भक्तों, अब शुरू करते हैं इस टोटके को। सबसे पहले आपको इस नींबू पर दोस्तों अपने शत्रु का नाम लिख लें। जैसे कि मान लीजिए आपके शत्रु का नाम है मोहन, तो आपको इस तरीके से नींबू के ऊपर लिख लेना है मोहन। भक्तों, आपको एक बात का ध्यान रखना है कि जब आप नाम लिख रहे हैं तो आपको सिर्फ अपने शत्रु के बारे में ही सोचना है, यानी कि आपको मोहन का अच्छे से ध्यान करते हुए इस नींबू पर लिखना है मोहन। इसके बाद भक्तों, आपको इस नींबू को एकदम बीच में से काट देना है, यानी कि जो नाम है मोहन वह एकदम बीच में से कट जाना चाहिए। यह देखिए इस तरीके से। भक्तों, आपको नींबू को सिर्फ आधा ही काटना है, इस बात का विशेष ध्यान रखें। नींबू काटने के बाद भक्तों आपको इसमें यह दो लौंग, यह दो इलायची दोस्तों, यह दो कील और चुटकी भर नमक। डाल देना है। देखिए बिल्कुल इस तरीके से। यह सब सामग्री नींबू में डालने के बाद आपको एक लाल धागे से इसे बंद कर देना है। देखिए बिल्कुल इस तरीके से। दोस्तों, इसके बाद आपको यह नींबू अपनी हथेली पे रखना है और फिर आपको एक मंत्र का जाप करना है। मंत्र है ओम क्रीं क्रीं शत्रु नाशिनी क्रीं फट स्वाहा। मंत्र एक बार फिर से सुने। मंत्र है ओम क्रीं क्रीं शत्रु नाशिनी क्रीं फट स्वाहा। मंत्र जाप के बाद भक्तों आपको यह नींबू शमशान में ले जाकर मिट्टी में दफना देना है और वहाँ से चुपचाप वापस घर चले आना है। भक्तों अगर आप शमशान में नहीं जा सकते तो आप यह नींबू सड़क पर भी फेंक दें। तो भक्तों जैसे ही इस नींबू पर से गाड़ियां गुजरने लगेंगी उसी समय इस टोटके का असर शुरू हो जाएगा। मात्र 48 घंटे में आपका शत्रु हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। भक्तों वैसे तो हमने आपको इस टोटके की पूरी जानकारी वीडियो में दे दी है और मंत्र भी आपको बता दिया है। उसके बावजूद अगर आपको टोटके में कुछ भी समझ ना आए या फिर आपको इस टोटके से कोई फल प्राप्त ना हो तो आप हमारे गुरु जी से भी संपर्क कर सकते हैं। आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप करके गुरु जी से अपनी किसी भी शंका का समाधान करवा सकते हैं। जय माँ काली भक्तों।